हाँ तो गाईज क्या हाल है आप सबका होफ़ली आप सबका हाल बहुत अच्छा आप अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो गाईज मैं आपके लिए आज बहुत ही ज़्यादा कमाल की वीडियो लेकर आया हूँ क्योंकि यह जो रेडवी नोट 7 प्रो है इसमें 48 प्लस 5 मेगा पिक्सल का कैमरा है बट इसके जो कैमरा यू आई में इतने ज़्यादा फीचर्स हैं कि आप बिना किसी सौफटेर को यूज की यह ऐसे फोटोग्राफ अराम से बना सकते हो इसके जो स्लो मोशन इसके जो टाइम लैप्स सभी आपको कैसी यूज करने वो कैसे हैं सभी के सभी का मैं आपको सैंपल दूँगा तो प्लीज आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा तो दोस्तों जैसे ही आप कैमराओं को ओपन करेंगे आपको बिल्कुली सिंपल सा इंटरफेस देखने को मिलेगा फ्लैश है, HDR है, AI है अब भी अगर मैं आपको दिखाऊँ न तो AI से क्या होता यह जो हमारा एक सब्जेक्ट है इसकी अगर मैं एक AI मोड में फोटो लूँ, यह बिना AI के है और AI मोड के साथ फोटो लूँ, तो आपको अपनी स्क्रीन पर सैंपल दिख जाएंगे बड़ जैसे ही आप देखाऊंगे, मैं इस पर फोकस करूंगा, तो अभी यहाँ पर यह शो करा ही कि यह फ्लावर है, तो इसमें Artificial Intelligence है यहाँ पर है इसके कुछ फीचर, बट इसका जो असली मज़ा है, वो यहाँ पर है यहाँ पर अब जब आप Settings में क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको Timer का Option मिलता है Tilt Shift का Option मिलता है, Straighten यानि कि अगर आपने बिल्कुल सीधी फोटोग्राफ लेनी है Group Selfie का मिलता है Google Lens इस कैमरा के Inbuilt है अब भी 48 Megapixel का अगर आपको Short लेना है तो आप यहीं से ले सकते हो, आपको Pro Mode में जाने की नीड नहीं है उसके बाद दोस्तों जब आप Portrait Mode में आ जाते हो इसके आपको क्या करना है, बस अपने सब्जेक्ट पर ऐसे फोकस करना है बट इसका जो जादू है ना वो इसके Camera UI में मिल जाएगा दोस्तों सपोस करो यह जो आपने Portrait Mode का सैंपल है, वो आपने ये वाला लिया है, यह मैंने Redmi Note 7 Pro से ही लिया है यहाँ पर आपको एक आइकन देखने को मिल जाएगा, जब आप इसे प्रेस करोगे, सबसे पहले अगर आप देख सकते हो, तो आप Blur को Increase या फिर Decrease कर सकते हो, जो की मेरी उपिनियन से बहुत ही कमाल की बात है उसके बाद आप इसके लाइट trails चेंज कर सकते हो, जैसे कि आपको different तरीके का अगर background चाहिए, तो आप यहाँ पर देख सकते हो, कि हर एक mode के साथ आपको वो change होता हुआ मिल रहा है यहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको जो पसंद हो लेक सकते हो, बट studio lighting में आकर आप अपने background को काला भी कर सकते हो, जैसा कि आपको मैं अभी करके दिखाऊंगा और इसके edge detection काफी अच्छी है उसके बाद अगर आप देखो ना, तो यहाँ पर जो last में mode है, वो आपको सीधा ही सीधा आपको holy mode में ले जाता है, तो आज वैसे holy भी है, आप देख सकते हो कि काफी सारे option है, वैसे आप इने adjust भी कर सकते हो, बट यह जो holy वाला आप देख सकते हो, कितना realistic लगता है और य यह एक बहुत ही कमाल का mode है, जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, तो आप portrait mode से इसके काफी कुछ कर सकते हो, दोस्तो उसके बाद आजाता है इसका night mode, night mode में ना पहले मेरे को इतना अच्छा यह नहीं लग रहा था, बट जैसे ही मैंने use करना start किया, मेरे को बहुत दिखाता हूँ अपनी gallery में जो मैंने night mode से ली है, दोस्तो आप believe नहीं करोगे कि यह जो photograph है, यह Redmi Note 7 Pro से ली गई है, वो भी official camera से, मैंने Google camera का use भी नहीं किया, बहुत ही कमाल की यह photo आई है, क्योंकि यहाँ पर light काफी जादा कम थी, उसके बाद दोस्तो यह जो scare है, यह जो 2 seconds तक लेकर जा सकते हो, और आप इसकी ISO को भी 3200 तक लेकर जा सकते हो, और वैसे आपको पता ही है कि 48 megapixel वाला camera वाला option आपको यहाँ पर मिल जाता है, यहाँ पर दोस्तो चीजे खतम नहीं होती है, यहाँ पर जब आप video mode में आते हो ना तो यह video है, इसमें आपको अगर settings म जाओगे आपको यहाँ पर time lapse और slow motion का option मिलता है, slow motion का sample मैं आपको थोड़ी दिर में दिखाऊँगा, उसके बाद अगर आप देखो ना तो आपको यहाँ पर image stabilization का option भी मिल जाता है, आप जो है full HD में 60 fps और 4K तक जा सकते हो, और सबसे बढ़िया बात क्या है कि आप अगर कमाल के features हैं, जैसे ही हम front camera में move करते हैं, तो front camera में आपको इतने सारे feature तो नहीं मिलते बट जैसे ही आप front camera में आओगे, आपको flash, HDR, AI वाले features तो मिलेंगे, बट जो यहाँ का ported mode है, उसकी quality काफी अच्छी है, आपको इसके samples हमारे camera review में मिलेंगे, बट जो आपको beauty मिलती आप यहाँ से apply कर सकते हो, मैं वैसे आपको एक 5 level की और बिना beauty की image दिखा देता हूँ, तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर दो images लिए हैं, एक beauty वाली और एक बिना beauty के, यहाँ पर बता दू कि इसका जो front camera का portrait mode है, वहाँ पर आपको studio lighting वाले options नही को दिखा हूँ, तो यहाँ पर मेरे पास Redmi Note 7B है, अगर आप इस smartphone पे इसके portrait mode वाला देखो न, तो जैसे आपको मैं दिखा हूँ, तो यह मैंने इसके portrait mode से ली थी, अगर आप देखो न, यहाँ पर background को इसने blur किया, बट इस device में आपको portrait lighting वाला कोई भी feature नहीं मिलता, यह यह थी portrait mode वाली, यहाँ पर आपको वो feature देखने को नहीं मिलते, बट यहाँ पर तारीफ करनी होगी Xiaomi India की जो उन्होंने portrait mode वाला, यहाँ पर हमें feature दिया, बहुत ही ज़दा कमाल का है मेरे opinion से, अगर मैं फिर से आपको जाकी दिखा हूँ न, तो यहाँ पर आप देख सकते इसके portrait mode में जो की बहुत important है, जैसे ही आप photo click करोगे आपको यहाँ पर option मिलेगा, आप यहीं से सारा कुछ चेक कर सकते हो, यह देख सकते हो कि normally place your subject in the spotlight जैसे ही आपने place किया, normally यह humans पर काम करता है, बट अगर आपका कोई object है, उस पर काम करेगा या नहीं करेगा, यह दिखा देता हूँ, processing के लिए 2-3 seconds लेता, बट जो इसका काम है वो seriously बहुत अच्छा है, आप यहाँ पर देखो क्योंकि यह human subject नहीं है, तो आप नहीं कर पाओगे, बट जब भी आप human subject की photo लोगे थोड़ी close off वाली लेना, तो बहुत ही बड़ीया result आपको निकाल के दोस्तों, hopefully आपको यह हमारा वीडियो अच्छा लगा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, प्लीस लाइक कर देना, अगर comment, query, question, कुछ भी अतनीचे comment section में mention कर दो, इस वाले वीडियो में कैब लेत नहीं था, दिखते लेने के लिए धन्यवाद, अब हम आपसे मिलते आपको वीडियो में